नमस्कार, मैं रविश कुमार। इस देश में कुछ मुद्दे ऐसे हैं जो बिना कांग्रेस बीजेपी के अधूरे लगते हैं। उन मुद्दों में दोनों की भागीदारी में बस समय और मात्रा का फेर रहता है, मगर रहते दोनों हैं। वैसे सरकार बदलने पर राज्यपालों की बर्खास्तगी की औपचारिक शुरुआत 1977 में जनता पार्टी की सरकार बनने के साथ होती है, जिसे सभी सरकारों ने बनाए रखा। मगर पहले आप मिलिए बीए फर्स्ट ईयर की छात्रा स्वप्ना से, जो आज पहली बार किसी के खेत में मजदूरी करके आ रही है। सौ रुपए की कमाई हुई जिससे वो कॉलेज के लिए बस पास बनवाएगी। स्वप्ना के पिता किसान थे जिन्होंने दो हफ्ते पहले आत्महत्या कर ली क्योंकि कर्ज बहुत बढ़ गया था, बच्चों की फीस नहीं दे पा रहे थे। पिछले दो महीनों में तेलंगाना में 110 किसानों ने आत्महत्या की है। वारंगल जिले में ही ऐसी 30 हत्याएं हुई हैं। सुरेश भी उसी किसान का एक किसान का बेटा है जिसके नाम पर आपके नेता ऐसी ऐसी कस्में खा लें कि आपसे खाना तक हजम ना हो। मगर इसके पिता ने भी आत्महत्या कर ली तो सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनने का ख्वाब धरा का धरा रह गया। हमारी सहयोगी उमा सुधीर की रिपोर्ट का यह हिस्सा है। किसान के आत्महत्या करने से संविधान पर कोई संकट नहीं आता है। अब जिसके हटा देने से आया है या नहीं आया है उसकी बात करते हैं। मिजोरम की राज्यपाल Kamla Beniwal को बर्खास्त कर दिया गया। राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने बुधवार को उनकी बर्खास्तगी की फाइल पर दस्तखत कर दिए। Kamla Beniwal ने इस्तीफा नहीं दिया तो मिजोरम तबादला हुआ था उनका। सरकार कह रही है कि उनके खिलाफ भ्रष्टाचार के गंभीर मामले हैं। सूत्रों ने आधिकारिक रूप से बताया कि गुजरात का राज्यपाल रहते हुए उन्होंने कई हवाई यात्राएं की जो अनधिकृत थीं। 2011 से 14 के बीच बेनीवाल ने सरकारी विमान से तिरसठ हवाई यात्राएं की। इनमें से वे तिरपन बार जयपुर गईं। उनका घर है वहां, जहां वे अपने घर में ही ठहरती थी, राजभवन में नहीं। सरकारी विमान से उड़ने के लिए राज्य सरकार से अनुमति लेनी पड़ती है और एक राज्यपाल को स्टेशन छोड़ने से पहले केंद्रीय गृह मंत्रालय को सूचना देनी होती है। फिर राज्यपाल की यात्रा अनधिकृत कैसे हो गई, वो भी एक बार नहीं तिरसठ बार। क्या राज्य सरकार ने अपना विमान देते वक्त कोई आपत्ति की थी? क्या कमला Kamla Beniwal ने कोई अधिकृत यात्रा भी की थी? उसकी प्रक्रिया क्या थी? उन्नीस सौ तिरपन में यह दूसरा मामला है। Kamla Beniwal एक कृषि सहकारी समिति की सदस्य बनी जिसे खेती के लिए दो सौ अठारह एकड़ की बंजर जमीन दी गई। उन्नीस सौ चौवन में Kamla Beniwal राजस्थान की पहली महिला मंत्री बनती हैं। 2000 में इस जमीन का 119 एकड़ हिस्सा सरकार ने वापस ले लिया। समिति को बदले में 209 प्लॉट्स काटकर बाजार से कम दर पर दिए। 18 सदस्यों ने इन प्लॉट्स को अपने आपस में बांटने के लिए एक प्रस्ताव पास किया। दलील दी कि 50 सालों से हम इस जमीन पर 14 से 16 घंटे का श्रमदान करते रहे हैं। डिप्टी रजिस्ट्रार ने इस पर सवाल उठाया कि गलत है, सीएम, डिप्टी सीएम रहते हुए, उस वक्त डिप्टी सीएम थी बेनीवाल 2000 में, कब 16 घंटे की मजदूरी की। इस मामले को किरीट सोमैया ने 2012 में काफी उठाया था। इस वक्त यह मामला कोऑपरेटिव के ट्राइब्यूनल के पास है, इसीलिए शुरुआत तेलंगाना के उन 110 किसानों से की जिन्होंने आत्महत्या कर ली है। राजस्थान के एक किसान कथित रूप से 16 घंटे खेती कर राज्यपाल तक बन गए। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल एम के नारायणन को भी ऑगस्टा वेस्टलैंड से 12 हेलीकॉप्टर की खरीद के मामले में पूछताछ के बाद इस्तीफा देना पड़ा, लेकिन उन्हें इस बात को लेकर, उनके इस्तीफे को लेकर कोई हंगामा नहीं हुआ। गुजरात के मुख्यमंत्री रहते हुए मोदी और राज्यपाल रहते हुए Kamla Beniwal के बीच टकराव के अनेक किस्से हैं। नरेंद्र मोदी Kamla Beniwal पर तब खूब आरोप भी लगाया करते थे। अब विरोधी कह रहे हैं कि इसका बदला लेने के लिए एक बुजुर्ग महिला का तबादला पहले मिजोरम किया गया, दो महीने बाद वो रिटायर हो ही जाती, लेकिन बर्खास्त किया गया। सत्तासी साल की महिला की बर्खास्तगी का मामला संवैधानिक तो है, लेकिन क्या कांग्रेस कोर्ट जाएगी या उनकी उम्र और महिला होने के आधार पर सहानुभूति बटोरने का प्रयास कर रही है, क्योंकि इस वक्त वो काफी बीमार भी हैं। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल एम के नारायणन को ऑगस्टा इस मामले में भी किया गया था, लेकिन आज पुडुचेरी के उपराज्यपाल को जब बर्खास्त किया गया तब उन्होंने इस्तीफा दिया इस पर, तब क्या ऐसा हंगामा नहीं हुआ। Kamla Beniwal को लेकर हंगामा क्यों हो रहा? क्या बीजेपी बदले की भावना से कार्रवाई करने पर तुली हुई है? एक सरकारी विमान से वो चार साल तक अनधिकृत रूप से उड़ती रही, यह किसकी जवाबदेही बनती है? तब राज्य सरकार ने क्यों नहीं आपत्ति जताई? ये सारे एक मामले हैं। दरअसल सब इस बात को स्वीकार कर चुके हैं कि जो भी पार्टी सत्ता में आती है राज्यपाल उसकी मर्जी का होना चाहिए। कांग्रेस ने भी 2004 में यूपी के राज्यपाल विष्णुकांत शास्त्री, गुजरात के राज्यपाल केदारनाथ साहनी को कैसे हटाया था, आप राजनीति के किसी पुरनिया से पूछ लीजिएगा। तब आनंद शर्मा बयान दे रहे थे कि हटाए गए चारों राज्यपाल विपक्ष के नेता एल के आडवाणी और बीजेपी के अध्यक्ष तब जब थे वेंकैया नायडू से निर्देश ले रहे थे। तब अरुण जेटली कह रहे थे कि राज्यपालों का हटाया जाना संवैधानिक नियमों के खिलाफ है, जो राज्यपाल को पांच साल का कार्यकाल सुनिश्चित करता है। अरुण जेटली तब कहते थे कि ठोस कारण हो तभी हटाया जाना चाहिए। तब बीजेपी ने नई संसद के पहले सत्र में खूब हंगामा किया था, आज कांग्रेस कर रही है। कांग्रेस कोर्ट में जाएगी या नहीं, मगर बीजेपी गई थी, जिसके बाद 2000 बीजेपी के एक सांसद गए थे, पूर्व नेता बीपी सिंघल साहब गए थे। 2010 में सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया कि राज्यपाल को हटाने के मामले में राष्ट्रपति का अधिकार अंतिम और बेरोक टोक नहीं हो सकता। राज्यपाल का काम सरकार की नीतियों को लागू करना नहीं, वो राज्य का कर्मचारी नहीं है सरकार का। राष्ट्रपति की कृपा यानी प्लेजर का सिद्धांत सामंती है, लोकतंत्र में मनमानी की कोई जगह नहीं। इसके बाद भी राज्यपाल हटाए जा रहे हैं। दलीलों ने बस संसद में अपनी बेंच बदल ली है। सरकार की तरफ जाकर बीजेपी कांग्रेस की तरफ बोलती लगती है, तो बीजेपी की तरफ आकर कांग्रेस बीजेपी जैसी। Kamla Beniwal का मामला इस्तीफा देने वाले या बर्खास्त होने वाले राज्यपालों से कैसे अलग है? क्या यह सवाल इसलिए अधमरा सा है क्योंकि पहले भी होता रहा है और यही होगा। हम Prime Time में बात करेंगे, हमारे साथ ओम थानवी जी हैं, संपादक जनसत्ता के, सचिन पायलट हैं, राजस्थान के नेता हैं, कांग्रेस नेता हैं, केसी त्यागी सांसद जेडीयू, सिद्धार्थनाथ सिंह बीजेपी प्रवक्ता और वीरेंद्र कटारिया साहब हैं पुडुचेरी के पूर्व उपराज्यपाल।
कटारिया साहब, मैं पहले आपके पास आना चाहता हूं, आप मुंबई से हैं। इस वक्त आपको इसमें क्या ऐसी आपत्ति लगी जिसे आपने कहा कि यह संविधान के साथ खिलवाड़ है? अगर सरकार कह रही है कि राज्यपाल के खिलाफ कई आरोप हैं तो क्या वो पर्याप्त नहीं है उस राज्यपाल को बर्खास्त करने के? कब बर्खास्त किया जाए, क्या ये समय चुनने का अधिकार केंद्र सरकार के पास नहीं है?
रवीश जी, जहाँ तक गवर्नर को हटाने का सवाल है, 2010 से पहले जो कानून की किताब में लिखा है कि he holds the office of governor at the pleasure of the president, इसी बात को माना जाता था। आज उससे पहले कभी किसी ने कोर्ट में टेस्ट नहीं किया। 2004 में बीजेपी गई थी जब कांग्रेस ने कुछ गवर्नर हटाए थे। उससे पहले सिर्फ यही बात थी कि governor hold the office at the pleasure of the president. मुल्क में कांग्रेस का राज था, स्टेट्स में कांग्रेस का राज था, इसलिए इसका कोई एवोल्यूशन नहीं हुआ गवर्नर की इंस्टीट्यूशन का और ना कोई बात आगे बढ़ी। मैं आपको बहुत पहले की बात करना चाहता हूँ। उन्नीस सौ बावन में जब पहली दफ़ा कॉन्स्टिट्यूशन के तहत इलेक्शन हुए तो उस वक़्त मद्रास रेजिडेंस प्रेसिडेंसी में कांग्रेस को मेजॉरिटी हासिल नहीं हुई, लेकिन गवर्नर ने एक माइनॉरिटी पार्टी के लीडर सी राजगोपाल आचारी को इनवाइट किया and he form the government. कोई सवाल नहीं उठा। कॉन्स्टिट्यूशन पोस्ट है, इम्पार्शल होना चाहिए। It was not a question risen at that time.
ठीक है।
उसके पाँच साल बाद केरला में गवर्नमेंट कम्युनिस्टों ने बनाई, जो कि दुनिया में एक मिसाल थी कि कम्युनिस्ट सत्ता में वोट की ताकत से आए हैं, बुलेट की ताकत से नहीं आए। उस गवर्नमेंट को मेजॉरिटी थी, फिर भी हटा दिया गया, किसी ने कोई सवाल नहीं उठाया। उसके बाद एक मिसाल आपको और देना चाहता हूं मैं। गोवा के गवर्नर थे भीष भानु प्रताप सिंह। सेंटर ने उसके खिलाफ कहा कि इसको हटा दिया जाए। राष्ट्रपति के पास फाइल भेजी गई। उस वक़्त के राष्ट्रपति श्री शंकर दयाल शर्मा थे। उन्होंने कहा कि मेरे गवर्नर ने कोई गलत बात नहीं की है, मैं इसको नहीं हटाऊंगा, और उन्होंने नहीं हटाया।
हम्म।
अल्टीमेटली उनको परसुएड करके उनका रेजिग्नेशन ले लिया गया, लेकिन राष्ट्रपति जी ने उसको नहीं हटाया।
हम्म।
उसके बाद 2004 में कुछ गवर्नर हटाए गए और उस वक़्त ये केस सुप्रीम कोर्ट में गया और सुप्रीम कोर्ट की जो जजमेंट आई है उसके इम्तहान का आज वक्त है।
ठीक है जी। हम्म। हम्म।
पहले इसकी डिस्कशन का कोई मौका नहीं आया।
ठीक है।
उसमें लिखा है कि though the governor hold the office at the pleasure of the president, but this pleasure cannot be arbitrarily used.
हम्म। ठीक है, मेरा इसी पे आपसे सवाल है जी, आपको हटाते वक्त क्या इस प्रक्रिया का पालन हुआ या आपको क्यों लगता है कि Kamla Beniwal के मामले में इसका पालन नहीं हुआ?
कोई कॉग्निजेंट रीजन होना चाहिए। कोई मुझे आज मुझे आ, मुझे मुझे आज तक नहीं पता मुझे किस लिए हटाया गया है।
हाँ।
ना Kamla Beniwal को कोई बताया गया है कि उसको किस लिए हटाया गया है।
हम्म।
जो भी अफवाहें या इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं वो सूत्रों की मार्फत है और जो केस है वो हाँ सूत्र बता रहे हैं।
जी। हाँ, वो आधिकारिक रूप से सूत्र बता रहे हैं,
सूत्र के आधार पे जब तक ऑफिशियली बात ना हो आप अपनी इज्जत को बहाल करने के लिए कोई एक्शन नहीं ले सकते हैं।
ऑफिशियली बता रहे हैं। हाँ ठीक है। हाँ, पर आप जानते हैं कि उसी आदेश में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ये दो पक्षों के बीच का मामला है, कोई अदालत में चैलेंज करेगा तो सरकार या राष्ट्रपति अपना कारण बताएँगे।
और उस
ये कारण जो भी है वो पब्लिक में नहीं ले जाया जा सकता है।
वो कारण वहाँ कोर्ट महसूस करेगी कि कोई बहुत ही कंपेलिंग रीज़न जो एप्लीकेंट है या जो पिटिशनर है वो पेश करेगा, जो कि जिस इस केस में छः साल लग गए थे, चार हज़ार में शुरू होके दस दस दो हज़ार दस में ख़त्म हुआ।
ठीक है। हम्म। ठीक है, उसके इम्तिहान जी लग गए थे जी। ठीक है।
काहे का इंसाफ मिलेगा? ये डिस्कशन सिर्फ इसलिए होनी चाहिए कि evolution of the institution of governor कैसे हो।
हम्म। ठीक, हाँ ठीक है।
आज हम इस वक्त में आ गए हैं कि जो जजमेंट सुप्रीम कोर्ट में दी है उसको आगे चलाया जाए, उसका पूरा एक एनालिसिस किया जाए, उसको मॉनिटर किया जाए, and what is the good of the country and for the institution, because governor is a constitutional head, उस कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है।
हाँ ठीक है, ठीक है जी, जी ठीक है। अब मैं Siddharth ji ठीक है सर ji जी सिद्धार्थनाथ सिंह जी, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि पहले के उदाहरण देने से कोई फायदा नहीं है। मुझे लगता है कि वीरेंद्र जी की एक बात में ये, ये एक, एक नज़ीर ये है कि आप 2010 को सुप्रीम कोर्ट के फैसले को कट ऑफ मान सकते हैं कि उसके बाद से अगर दुरुपयोग हुआ है या नहीं हुआ है, उसके, उसके बाद से आप ही शायद पहली बार इस तरह से आपकी सरकार अगर दुरुपयोग कर रही है, करने का आरोप लग रहा है तो आपकी सरकार पर लग रहा है। मैं ये जानना चाहता हूं कि उस आदेश के तत्वाधान में, अवलोकन में, है ना, उसके संदर्भ में Kamla Beniwal को हटाया जाना या वीरेंद्र कटारिया जी को हटाया जाना क्या सही है? क्या आप उन्नीस सौ तिरपन के एक मामले को निकाल के ले आते हैं, 2000 के एक मामले को निकाल के ले आते हैं जिसका कोई अभी एफआईआर दर्ज नहीं है, एक चीटिंग का मामला जरूर है।
आप ऐसी हवाई यात्राओं का जिक्र करते हैं जिसकी जानकारी आपको तभी होनी चाहिए जब पहली बार कोई गवर्नर स्टेट के फ्लाइट को, जहाज को लेकर उड़ता है और अपने राज्य से बाहर जाकर दूसरे राज्य में जाता है। आपने एक मौका चुना कि ठीक है, पहले आपको मिजोरम भेजेंगे, जब आप बीमार हैं तब आपको हटाएंगे और इन इन कारणों से जो सूत्रों के हवाले से बताया गया। ये आप पर आरोप लग रहा है कि आप असंवेदनशील हैं, असंवैधानिक काम तो किया ही है आपने। जी
देखिए, असंवेदनशील होते तो गुजरात के बाद ही मिजोरम जाने का नौ, की नौबत नहीं आती।
हम्म।
दूसरा रवीश जी, संवैधानिक पद पे संविधान की इज्जत करते हुए कार्रवाई होनी चाहिए। ये हम सबका, ये गुड गवर्नेंस का एक दायरा होना चाहिए और यही दायरे में हम लोगों ने काम किया है।
हम्म। हम्म।
कारण आपने सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट 2010 लिया, उसको बेंचमार्क मांगते हुए मैं आगे बात रखूंगा।
हम्म।
कहीं 2010 का जो बेंचमार्क है उसमें साफ साफ लिखा है कि कारण क्या है वो ना आपको पता होएगा, ना मुझे होएगा, ना मेरे मित्र सचिन को पता होएगा या किसी को पता होएगा। उस पर अटकलें हम लोग सब लोग बैठ के लगा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
मगर जो बड़ा प्रश्न है कि जो राष्ट्रपति हैं उनके प्लेजर पे है, मगर सुप्रीम कोर्ट कहता है, कहते हैं कि आपका प्लेजर जो है उसके लिए कंपेलिंग रीजंस होने चाहिए और उस कंपेलिंग रीजंस के आधार पर आप उनको बर्खास्त कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
मैं कांग्रेस के हमारे जितने मित्र हैं सुबह से जो चिल्ला रहे हैं पार्लियामेंट के अंदर और पार्लियामेंट के बाहर, मैं ये समझना चाहता हूं, क्या जो राष्ट्रपति जी हैं उनके पास जो केंद्र ने जो दस्तावेज भेजा या जो जानकारी भेजी उसके आधार पर क्या राष्ट्रपति जी को संविधान की नॉलेज नहीं है? क्या राष्ट्रपति जी ने सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट नहीं पढ़ा? क्या वो कह रहे हैं, कांग्रेस के कह रहे हैं कि उनका जो विवेक है वो ठीक नहीं है? कांग्रेस इस पे पहले टिप्पणी करे, क्योंकि राष्ट्रपति जी के पास भी मौका था कि वो एक Kamla Beniwal जी को दो महीने में उनका उनका टर्म पूरा हो रहा है तो दो महीने वेट कर लेते, उसके लिए कोई ज्यादा नहीं करना था, एक साधारण करना था कि वो वापस भेज देते कैबिनेट को या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को।
हम्म। हम्म।
तो aid of council of ministers की बात करते हैं, मगर वापस भेजने का भी राष्ट्रपति जी को एक दफे तो अधिकार है।
हम्म।
तो अब कांग्रेस के जितने नेता हैं पार्लियामेंट के अंदर और बाहर, ये जवाब दें, क्या आपको कांग्रेस को राष्ट्रपति जी के विवेक पे डाउट है, शंका है या नहीं है?
ठीक है जी, हाँ,
कहीं नहीं है तो जो हुआ वो ठीक है, कहीं है तो उसका जवाब दें।
सचिन साहब अब आप जवाब दे दीजिए इसका। जी सचिन जी, ये कह रहे हैं कि राष्ट्रपति के विवेक को आप चुनौती दे रहे हैं अगर आप Kamla Beniwal के हटाए जाने को का मुद्दा बना रहे हैं तो।
बड़ी अजीब सी आर्ग्यूमेंट है, क्योंकि रवीश जी, ना तो हम इस आदत के हैं कि हम जो संवैधानिक पद पर व्यक्ति होता है, चाहे गवर्नर हो राष्ट्रपति हो, उसके विवेक को हम चैलेंज करें। वो वहाँ बैठे हैं तो उस पद की गरिमा को बनाए रखने के लिए बैठे हैं। मुद्दा ये है कि Kamla Beniwal जी गुजरात की जब गवर्नर थी तब उन्होंने एक लोक आयुक्त की नियुक्ति करी। उसके बाद गुजरात के एक मंत्री के खिलाफ केस लड़ने की इजाज़त मांगी गई, वो इजाज़त उन्होंने दे दी। तब से ये अनबन एक बनी हुई है भाजपा की, तब के मुख्यमंत्री मोदी साहब की और बेनीवाल जी की। अब सूत्रों के आधार पर कहीं मीडिया में खबर आती है कि उन्होंने हवाई जहाज़ का इस्तेमाल किया, उन्होंने इतनी बार वो जयपुर गई, इतनी बार अहमदाबाद गई, ये कोई गैरकानूनी नहीं था। उन पे जितने आरोप ये मीडिया में लग रहे हैं एक भी कोई सिद्ध नहीं हुआ। और एक ऐसे व्यक्ति को, उनका कैरेक्टर को आप असैसिनेट कर दो और उनको वो फिट नहीं है गवर्नर बनने की, अगर तो वो कैसे मिजोरम की गवर्नर बनी? उनको अगर आपको हटाना था तो आप उनको गवर्नर गुजरात हटाते, लेकिन वो पॉलिटिकली बड़ा मुश्किल होता है हैंडल करना, जस्टिफाई करना कि गवर्नर और गुजरात को आपने डिसमिस कर दिया तो उनको मिजोरम भेज दिया गया। और उन पर जो आज आरोप लगे हैं, जो हमें जानकारी मिली, बात सही कह रहे हैं सरदार सिंह जी कि हमें जानकारी नहीं, हम सरकार में नहीं है, लेकिन आपके मंत्रिमंडल को जानकारी है और वो आज भी कहते हैं कि हमने संविधान के दायरे में रहते हुए काम किया है। सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा स्पष्ट अपना जजमेंट दिया था कि ऐसे कंपेलिंग रीजंस होंगे। और राष्ट्रपति जो हैं, आप सभी जानते हैं, the president works with the advice of the council of ministers. तो मोटे तौर पर ज़्यादातर गवर्नर और राष्ट्रपति अपनी सरकार के मंत्री और मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री की सलाह पर काम करते हैं। उनके विवेक को चैलेंज करने का कोई सवाल नहीं बनता। लेकिन नियत जो भाजपा की है आज साफ है कि आप हमारी लाइन पर चलो, अगर नहीं चलोगे तो आप कितने बड़े व्यक्ति हो, आप कितने बड़े पद पर बैठे हो, संवैधानिक पद पर बैठे हो, हम आपको निकाल बाहर करेंगे। ये मैसेज पूरे देश में गया है, चाहे कोई जज हो, ब्यूरोक्रेट हो, गवर्नर हो, आप भाजपा की लाइन को फॉलो नहीं करेंगे तो आपका वही हश्र होगा जो Kamla Beniwal जी का हुआ है।
पर यही सब बातें सचिन तो आपके समय में भी कही गई थी 2004 में।
और मैं आज आर्गुमेंट कमला जी के लिए नहीं कर रहा हूँ, व्यक्ति विशेष महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन पद महत्वपूर्ण है, उस संविधान को आप तार तार कर रहे हैं, ये महत्वपूर्ण है।
ओके, पर 2004 में यही बातें आपके मंत्रियों की तरफ से कही गई थी कि राज्यपाल वही होना चाहिए जो हमारी विचारधारा के अनुकूल हो, ठीक है, ये बातें आपकी भी कही गई थी, ठीक है। मैं अगर सिद्धार्थ से कह रहा हूं कि 2010 को ही कट ऑफ मानना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट,
नहीं, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आ गया रवीश जी, वो बात पुरानी है। आज 2014 में जो हम कर रहे हैं वो 2010 के बाद की कार्रवाई पर हम चर्चा कर रहे हैं ना,
पर मुझे एक बात बताइए कि जब नारायण नारायणन साहब को हटाया जाता है, जब कटारिया साहब को हटाया जाता है, तब आपके लिए वो भावनात्मक मुद्दा नहीं बनता है, लेकिन Kamla Beniwal को जब हटाया जाता है तब आपके लिए वो बड़ा मुद्दा बन जाता है।
कोर्ट ने जो कहा उसके बाद की बात हम कर रहे हैं।
क्या है इसलिए कि उसके दूसरे छोर पर नरेंद्र मोदी हैं सीधे सीधे?
क्यों नहीं? क्योंकि कमला जी के खिलाफ जो मीडिया में जिस प्रकार की सोर्सेज के मुताबिक लीक करी गई बातें हैं, वो शोभा नहीं देता। किसी व्यक्ति को आप वो अपने आप को डिफेंड नहीं कर सकती, उनको बिना ट्रायल के, बिना इन्वेस्टिगेशन के, बिना जांच के उनका आप आरोपी सिद्ध कर दें और दो महीने बचे उनके कार्यकाल को उनको आप घर भेज दें भगा के, बोल कि आप बेईमान हैं, आपने चोरी करी है, आप विमान का इस्तेमाल, बड़ी अजीब बात है, नरेंद्र मोदी जी ने ही विमान के इस्तेमाल की परमिशन दी होगी, वो कोई साइकिल तो है नहीं कि उठा के चलेगी Kamla Beniwal जी, उन्होंने लिखित में परमिशन मांगी है, मुख्यमंत्री महोदय ने उनको हवाई जहाज दिया है, इसलिए वो अपनी ट्रिप पर गई हैं। और हर बार जब अपना गवर्नर प्रदेश को छोड़कर जाते हैं तो राष्ट्रपति को इतला करते हैं, गृह मंत्री को इतला करते हैं। तो ये बोलना कि उन्होंने मिसयूज ऑफ फंड्स किया है, ये एक पद की गरिमा को ठेस पहुंचती है और भविष्य में ऐसा ना हो, इस बात पर हम लोग ज़्यादा चिंतित हैं।
ठीक है थानवी साहब, Kamla Beniwal बनस्थली विद्यापीठ की पहली शायद लड़की थी जिन्होंने एमए में तालीम हासिल की थी, ठीक है। और जो मैं छानबीन कर रहा था कि वो आज़ादी की लड़ाई के समय से हैं, लेकिन और पहली सरकार से मंत्री होते होते सत्तासी में साल की उम्र में बर्खास्त की जाती हैं। उनकी राजनीतिक यात्रा के संदर्भ में और राजना, रा, राजस्थान को नज़र में रखते हुए क्या आप कुछ बता सकते हैं कि वो इस तरह की प्रवृत्ति वाली राजनेता रही हैं कि जहां घपले घोटाले चलते रहे हैं, मगर अब ये सरकार नैतिकता पे कसना चाहती है तो पकड़, जो पकड़ा गया वही चोर है।
अस्सी के दशक में जब मैं जयपुर में था उस वक्त ये शिक्षा मंत्री थी वहाँ पर, और जाट बिरादरी से आती हैं और काफ़ी दबंग जुझारू मंत्री थी, और मैं नहीं मानता हूँ कि कभी उनके ऊपर कोई भ्रष्टाचार का आरोप लगा होगा।
हम्म।
और महिला होकर के मंत्री बने और उसके बाद में जो है पुरुषों के बीच में एक दबंग छवि उनकी हो, वो दबंग छवि जो है, जुझारू छवि, मेरा मानना है कि उन्होंने राज्यपाल बनने पर भी कायम रखी। वो थोड़ी सी भूल थी, क्योंकि राज्यपाल का जो पद है उसके साथ में जो गरिमा जुड़ी होती है उसमें कुछ तो आपको असर्टिव रहना होता है जरूरत पड़ने पर, वरना आपको सिर्फ कई चीज़ें देखनी होती हैं।
हम्म। हम्म।
जैसा कि गोपाल कृष्ण गांधी ने कहा कि राज्यपाल शोभा का पद है, इन्वर्टर का काम करता है, अगर बिजली गुली हो जाए तो काम करेगा। अब इन्होंने कुछ मामले तो मैं मानता हूँ बहुत उपयुक्त उठाए और कुछ मामलों में इन्होंने तकरार सरकार के साथ में की।
हम्म। हम्म।
जैसे लोकायुक्त आयोग वाला मामला था वो बिल्कुल इनका ठीक था, और इन्होंने जो वापस फेंक दिया बिल को, जिस जो कि जाहिर है नरेंद्र मोदी को बहुत बुरा लगा, पर उसमें कॉम्पिटेंट अथॉरिटी वो अपने आप में बहुत ही उलझा हुआ मामला था।
हम्म। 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 हम्म।
राज्यपाल की परिभाषा दी गई थी जो संविधान में पहले से दी गई है, और उसमें जो चयन समिति थी उसमें छह में से चार लोग सरकारी थे।
हम्म।
तो इनका कहना था कि आप तो मजाक बना रहे हैं, ये लोकायुक्त वाला जो, ये मेरे ख्याल में एक जागरूक राज्यपाल को स्टैंड लेना चाहिए था, उन्होंने लिया।
हम्म।
लेकिन उन्होंने और भी कई तकरार की। पर ये जो मामले अब हटाने का जो है, एक बार मुझको याद
वेंकैया नायडू ने कहा है कि बहुत सारे भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप हैं, तभी उनको हटाया गया है।
अब मुझको याद आता है गुजरात के एक बहुत वरिष्ठ पत्रकार आकार पटेल, उन्होंने नरेंद्र मोदी जब प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने एक लेख लिखा था कि ये चुन चुन के याद रखते हैं लोगों को कि किन्होंने क्या सलूक किया था।
हम्म। हम्म।
और मुझको ये जब कल हटाया गया तो मुझको बात ख्याल आई, क्योंकि दो महीने पहले दो महीने बाद वो विदा होने वाली हैं, इतना अपमानित करके, क्योंकि आपने मिजोरम भेजा इस अवस्था में बिल्कुल पूर्वोत्तर वो चली गई, क्योंकि वो भी मैंने कहा पुरानी वो बिल्कुल लड़ने वाली है ना कि देखते हैं आप हटाइए तो सही, तो वो एक तरह की चुनौती थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब इन्होंने हटाया और हटाने के साथ में जो खबरें आमतौर पर जैसा होता है लीक की गई जो मामले हैं, तो मेरा मानना है कि ये बदले की भावना से किया गया काम जो है ये बुरा लगता है।
हम्म। पर सिद्धार्थ कह रहे हैं कि वो बदले की भावना का नहीं है, अगर होता तो हम मिजोरम हाँ।
नहीं सरकार, अब देखिए सरकार तो कब मानेगी, लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया, परंपरा तो कांग्रेस ने डाली, इसमें तो कोई शक नहीं है, पर कांग्रेस ने जब 2000
हम्म। हम्म। नहीं, पहले तो जनता पार्टी की मुरारजी भाई की सरकार ने की थी बी हाँ।
उन्होंने किया, राजीव गांधी ने नूरुल हसन को जिस तरीके से जलील करके वहां से बंगाल से निकाला, कई किस्से आपको मिलेंगे, लेकिन सवाल यह कि उन सब की अगर आलोचना भारतीय जनता पार्टी ने की थी तो अगर आप तो खुद काम करते हैं तो आपको शोभा नहीं देता है।
हम्म। हम्म। तो ये नहीं करना चाहिए था।
इसमें कांग्रेस की तरफदारी की बात नहीं है।
हम्म।
और ये जो हवाई जहाज हैं ये तो सारे राज्यपाल उसका दुरुपयोग करते हैं, माफ कीजिए।
हम्म।
अगर आप किस्से देखें जहाँ जहाँ के, हमारे बीकानेर के भी एक राज्यपाल हुए थे, उत्तर प्रदेश में थे, और बीकानेर जैसी जगह के ऊपर भी वो वहाँ का पूरा विमान लेकर के आते थे।
हम्म।
ये लंबी कहानी है, लेकिन अगर ये दुरुपयोग है तो उस वक्त बात उठाई जानी चाहिए।
हम्म।
लेकिन आज आप इसको दुरुपयोग के खेमे में इसलिए नहीं रख सकते हैं क्योंकि ये दुरुपयोग कायदे से तो माना नहीं जाता है, क्योंकि कोई अनुमति लेकर के जाता है संविधान के दायरे में तो ठीक माना जाता है।
हम्म। वो भी तिरसठ बार जहाज लेके कैसे उड़ जाएगा वो अपने स्टेट से, अगर ये इस तरह की चीजें अगर लीक की गई हैं, है ना, कि हाँ कि ठीक है फिर भी, लेकिन जो भी त्यागी जी मैं ये जानना चाहता हूँ, हालांकि आज आप ये कह रहे हैं कि राज्यपाल की संस्था को ही मिटा देना चाहिए, खत्म कर देना चाहिए, पर मैं उस पर अभी नहीं आना चाहता हूँ।
अनुमति लेके जाते हैं और जहां जाते हैं विमान साथ जाता है।
मैं आना चाहता हूँ इस बात पे कि फिर क्या तरीका अपनाया जाए। वीरेंद्र कटारिया कह रहे हैं कि एक 2010 को कट ऑफ मान के हम आगे चलें इस विवाद से, तो क्या वो आपको, क्या वो तरीका होना चाहिए जिससे ये संस्था और इससे जुड़ी जो जितने भी विवाद के जितने पहलू हैं वो थोड़े से सेटल करें, थोड़े से स्थिर हों, वरना हम कभी कभी भी इस पे बहस, चाहे हम हजार बहस कर लें, हम यही कहेंगे कांग्रेस ने ये किया था, बीजेपी ने ये किया था। अब बीजेपी कह रही है कि राष्ट्रपति के विवेक को आप चुनौती नहीं दे सकते, हम कारण लोगों को नहीं बता सकते। नया क्या होना चाहिए इस पद के बारे में जिससे हम इस बहस को कम से कम आपके जरिए आगे बढ़ा सकें?
रवि से अगर कुछ समय हो तो मैं इसका बैकग्राउंड हिस्ट्री आपको बता दूं और कैसे कैसे काम राज्यपालों ने किए हैं जो उनकी पद की मर्यादा के संवैधानिक परंपराओं के खिलाफ है।
थोड़ा सा। हाँ हाँ। हाँ।
उन्नीस सौ सत्तावन में इंदिरा जी जब बनी कांग्रेस की अध्यक्षा, सबसे पहले लीगली इलेक्टेड गवर्नमेंट को गवर्नर के जरिए उन्होंने नंबूदरी पाद साहब की बर्खास्त कराई।
हाँ।
67 तक इनका राज चलता रहा कांग्रेस पार्टी का।
हाँ।
और तब ये परंपरा भी थी कि जो प्रदेश प्रदेश के मुख्यमंत्री थे, नहीं मैं, अच्छा ठीक है, मैं 67 तक कांग्रेस का राज था और कोई विवाद नहीं था, लेकिन governors ने कैसे कैसे काम किए, दो तीन काम मैं आपको बता दूं।
ये बताया कटारिया साहब ने जी। हाँ, बहुत बैकग्राउंड में नहीं जाते, कटारिया साहब ने भी कुछ बताया अभी जी। हाँ, सॉरी, हाँ। हम्म।
चौधरी देवीलाल जी को उन्नीस सौ बयासी में ओम थानवी जी गवाह हैं, पाँच बजे का समय तय हो गया उन्नीस सौ बयासी में कि आप शपथ ले लीजिए।
हम्म।
उसके बाद जब हम पहुँचे हैं देवीलाल जी के साथ, तपासी साहब उस समय वहां पे गवर्नर थे और उन्होंने भजनलाल जी को शपथ दिला दी। उसके बाद 1990 में आ जाइए, जनता पार्टी की हमारी सरकार, वीपी सिंह हमारे बनाए हुए प्रधानमंत्री, लालू प्रसाद जी को हम लोगों ने अपना सदन का नेता चुन लिया। छह दिन तक यूनुस सलीम साहब ने उनको शपथ नहीं दिलवाई। फिर शरद यादव, नीतीश कुमार, हम सब लोगों ने कहा कि इसका घेराव करो। सातवें दिन जाकर के शपथ हुई है, यह भी इतिहास में दर्ज है। नीतीश कुमार जी जब एनडीए के नेता के रूप में मेजोरिटी में आ गए तो बूटा सिंह जी ने शपथ और और और, और आगे आता हूं, और आगे आए तो एनटी रामाराव एक सौ सड़सठ
आगे आ जाते हैं सर, आगे आ जाते हैं, थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड। हाँ, फास्ट फॉरवर्ड। हाँ नहीं, मुझे इस इस विवाद में बताइए कि कई राज्यपालों ने इस्तीफा दिया, कुछ को बर्खास्त किया गया, ठीक है, कुछ के खिलाफ जांच हुई तो उन्होंने अपनी अपना इस्तीफा दे दिया, जैसे पश्चिम बंगाल के गवर्नर थे। इसमें आपको क्या आपत्ति है? अगर कोई सरकार कहे कि हम अपने अनुकूल ला रहे हैं, ये परंपराएं चलती रहेंगी, इस पे कोई आपत्ति है, या आप इसको कोई नए नजरिए से देखते हैं इस बहस को आप?
नहीं, मैं इसको इस नजरिए से देखता हूं कि इस पद के बारे में जो संवैधानिक प्रक्रिया है उसको छोड़ दीजिए, इस पर बैठ करके संसद में बहस हो, ऑल पार्टी मीटिंग में बहस हो कि गवर्नर के क्या अधिकार है। तब उस समय जब अंबेडकर साहब ने और केटी शाह साहब ने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में बहस की थी तब उतने स्पष्ट नहीं थे।
जी हाँ।
क्या गवर्नर ऐसे भी हो सकते हैं?
हम्म
मेरे पास एडमिस, जो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमेटी है उसकी रपट है जिसमें प्रसिद्ध जज जस्टिस सीतलवाद साहब ने कहा है कि ऐसे लोगों को गवर्नर बनाने का फैशन चल गया है जिन पे भ्रष्टाचार के भी आरोप हैं।
हम्म हम्म
उन्होंने रामलाल जी के लिए जिक्र किया था, मैं आपके इसी पर कहना चाहता हूं। और चेन्ना रेड्डी साहब के बारे में उन्होंने कहा था, कटारे साहब बुरा मत मानिएगा। तो मेरा यह कहना है कि वो कैसे फंक्शन करे, जो केंद्र की सरकार है उसके एजेंट के रूप में फंक्शन करे या थोड़ा बहुत इंडिपेंडेंट हो जाए। विधानसभा चलते चलते जब मेजोरिटी माइनॉरिटी में गवर्नमेंट आ गई है तो भी गवर्नर ने केंद्र सरकार के इशारे पर विधानसभा टाल दी। क्यों भाई?
ठीक है, ठीक है,
एक एक सप्ताह तक नहीं भाई, कोई मामूली गड़बड़ियां हुई है क्या?
ठीक है। नहीं, वो बात सही है कि हम तो नए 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 जी ठीक है,
इसलिए इस पर बहस हो जाए।
नहीं, त्यागी जी ने ये जो बात उठाई है, देखो असली बहस ये है, अब वो ये जो सलूक सरकार को करना है वो तो एक घटना है।
हाँ।
इसमें बुनियादी बात ये है कि राजनेताओं को कब तक नियुक्त किया जाता रहेगा, उनको जो वफादार हैं, जो बुढ़ा गए हैं, या
बिल्कुल।
हम्म
वो अधिकारी जो कभी आपके बॉडीगार्ड रहे हैं या अधिकारी रहे, पर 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 बहुत पर बहुत पर बहुत थोड़े लोग, देखिए सरोजनी नायडू गवर्नर रही, कन्हैयालाल माणकलाल मुंशी रहे, हमारे गोपाल कृष्ण गांधी जब बंगाल गए उन्होंने इतनी लोकप्रियता अर्जित की और सरकार से तकरार भी उन्होंने मोल ली, लेकिन एक संजीदगी के साथ में।
तो ये तो तो जनता को भी पता है कि वो जिस सरकार को चुनकर भेजती है वो किसी को भी गवर्नर बना दे, है ना। हाँ
और लोग कहते थे कि बंगाल में कहीं से चुनाव लड़ लें ये जीत जाएंगे।
लेकिन ओम थानवी जी,
अच्छे काम भी गवर्नरों ने किए हैं।
सिद्धार्थ, ठीक है।
और जो चतुर्वेदी जो
सिद्धार्थ, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आपकी जब सरकार आई, आप पूरे चुनाव में ये कहते रहे कि कांग्रेस ने संस्थाओं का मान मर्दन किया है, आप कैसे उसकी गरिमा बहाल कर रहे हैं?
ओम थानवी जी, ओम
ये आरोप लग रहा है कि गृह सचिव फोन कर देते हैं कि आप इस्तीफा दे दीजिए, साथ में यहां उपराज्यपाल बैठे हैं, इनको क्यों हटाया गया इनको यही पता नहीं है।
नहीं, मेरे को ये बताइए रवीश जी, देखिए
ठीक है, तो आप भी तो वही कर रहे हैं ना, पुराने का लाइसेंस लेकर।
देखिए उसके लिए तो उस, नहीं मैं नहीं, जो आप कह रहे हैं कि जो अभी कटारिया जी बैठे हैं, तो उस पर मैं इतना ही कहूंगा, सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट जो है 2010 का, उसको पढ़ दे, थोड़ा सा उसकी लाइन पढ़ देता हूं। President can remove the governor from office at any time without assigning any reason and without giving any opportunity to cause.
hmm हम्म इसका एक इसका इसका एक मतलब बता रहा हूं, आपने लास्ट लाइन नहीं पढ़ा, इसी में लिखा हुआ है कि इस शक्ति का इस्तेमाल असाधारण परिस्थितियों में ही मान्य और काफी जरूरत होने पर किया जाना चाहिए, यह कहा गया है।
इसका क्या मतलब हुआ कि राष्ट्रपति हटा सकते नहीं, मैंने लास्ट टाइम पढ़ा, मैं आपको पूरा पढ़ रहा हूं। हाँ तो, तो मगर आपने देखिए
राष्ट्रपति की इस शक्ति का मनमाने ढंग, मैंने हिंदी में पढ़ देता हूं, स्वेच्छाचारिता या अविवेकपूर्ण तरीके से इस्तेमाल नहीं किया जा सकता।
जी,
इसका क्या मतलब है?
मैंने आपसे जो कहा, आपने कहा कटारिया जी का आपने जिक्र किया,
मैं आडवाणी जी का पढ़ देता हूं,
हाँ,
रवि जी आपने कटारिया जी का जिक्र किया और कहा इनको ही नहीं पता। मैं उतना ही आपको उसका जवाब दे रहा हूं कि उनको पता नहीं, क्योंकि राष्ट्रपति का जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है उसके आधार पर आवश्यक नहीं है उनको बताना, मगर कोर्ट में कहीं वो जाते हैं, एक सेकेंड एक सेकेंड रवि जी, जब ये कोर्ट में जाएंगे तो उस समय सरकार को, राष्ट्रपति जी को खुलासा करना पड़ेगा कोर्ट के अंदर।
आपके मंत्री कह रहे हैं पब्लिक में, आपके नहीं सर, उनके मामले में नहीं, ठीक है,
ये पूरा का पूरा जजमेंट का ऑर्डर जो मैं आपको बता रहा हूं।
पर आपके मंत्री आपके मंत्री Kamla Beniwal के मामले में, ठीक है, ये बात फैक्ट है, आप कह रहे हैं, आज वो बयान देते रहे कि बहुत सीरियस चार्जेस हैं इसलिए हटाया है हमने।
अब थोड़ा सा आप
वेंकैया नायडू का ये बयान है
मगर उन्होंने जो कहा, देख, नहीं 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 रवि जी, फिर आपको मैं एक सेकंड करेक्ट कर रहा हूं, आप मुझे बोलने का समय दीजिए प्लीज।
जी।
ऐसा है, वेंकैया नायडू जी ने कारण नहीं बताया कि क्या क्या है, वो आज भी सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के तहत हम लोगों को कुछ ना कुछ सरकार को रखना पड़ेगा ना राष्ट्रपति जी के पास।
हम्म, वो सूत्रों ने बताया, हाँ जी, हम्म,
वो राष्ट्रपति जी को देखना है कि जो जो सरकार ने रखा वो सही है गलत है।
ठीक है, ठीक है,
राष्ट्रपति जी चाहे तो उसको हम लोग को वापस कर सकते थे सरकार को, उन्होंने नहीं किया।
ठीक है, हाँ।
और उन्होंने एक अपना संवैधानिक पद का इस्तेमाल गरिमा बनाते हुए उनको जो सही लगा उन्होंने ऑर्डर दे दिए।
त्यागी जी आ रहे हैं, अभी बहुत समय है सर, ब्रेक के बाद भी आएंगे, आए आएंगे सर। सचिन, मुझे एक बात का जवाब दे दीजिए कि
तो इसलिए
बस ए, एक सेकंड।
सिद्धार्थ,
पूरा घूम के आप देखिए, मेरे को नहीं समझ आता, सचिन जी जैसे बड़े अच्छे मतलब व्यक्तियों में से हैं और वो समझदार लोगों में से हैं, उनको क्यों लग रहा है यह संवैधानिक काम किया है?
हाँ ये तो बात है, कोई काम आप लोग गलत नहीं करते हैं, सिर्फ कांग्रेस वाली समझ, कांग्रेस के लोग गलत समझ जाते हैं।
मेरे तो अभी तक समझ नहीं, क्योंकि राष्ट्रपति जी बीच में उन्होंने निर्णय किया है, हम कहीं हो सकते हैं गलत, में राष्ट्रपति जी तो गलत नहीं है।
ठीक है, सत्तासी ठीक है, आपने दो महीना पहले हटाया है, आपको ये पता होगा कि जो भी आपराधिक जो भी मामले होंगे वो मिजोरम तक जाने के बाद वो सारे मामले आपने नहीं बताए, वो ऐसे क्या मामले आ गए कि आपको इन दो महीनों में आपको ज्यादा पता चल गया है ना?
नहीं, मैंने नहीं, हमने नहीं हटाया। देखिए, वो एक और कारण है, उसके लिए हम बहस में आ जाएँगे। नहीं, वो हमारे, देखिए, संविधान के अंदर ये तो अलाउड है ना, टर्म पूरा करिए, गवर्नर को टर्म पूरा करना है, मगर कहां भेजना वो भी हो सकता है।
तो कुछ तो राजनीति, ठीक है। सचिन भाई आपसे जानना चाहता हूं कि अगर सिद्धार्थनाथ सिंह बार बार आपको ये कह रहे हैं, ठीक है, अगर बार बार कह रहे हैं कि आपको आपत्ति है और एक इसमें रास्ता है, सुप्रीम कोर्ट का ही आदेश है कि अगर आप अदालत में चैलेंज करेंगे तो एक लिमिटेड दायरे में, सीमित समीक्षा के दायरे में इसकी समीक्षा की जा सकती है, जहां सरकार अपने कारणों को बताएगी। आप लोगों ने कोर्ट जाने का फैसला क्यों नहीं किया?
मैं आपसे एक अर्ज करना चाहता हूं।
देखिए, कल उनको बर्खास्त किया है, आगे वो क्या करेंगी Kamla Beniwal जी?
एक सेकेंड सर, कटारिया साहब पहले सचिन से पूछ ले, मैं आता हूं सर आपसे। हाँ, आराम आराम से।
मैं
हाँ
मैं नहीं चाहता हूं कि Kamla Beniwal जी क्या निर्णय लेंगी, लेकिन मैं इतना ज़रूर समझता हूं कि मेरे मित्र सिद्धार्थ सिंह सिद्धार्थनाथ सिंह जी जो बात कर रहे हैं, आ, सरकार ने मनमानी करने का मन बना लिया है।
हाँ,
मोदी साहब बिल्कुल मौन व्रत लेके बैठे हैं, उन्होंने ना बोलने का मन बना लिया है। और बीजेपी के हमारे मित्रों को, प्रवक्ताओं को आके सफाई देनी पड़ती है जो कैबिनेट के निर्णय के बारे में जानकारी उनको नहीं रहती है।
तो पीएम थोड़े ना आएंगे Prime Time में।
और बात जैसे मैं दोबारा कहा, किसी ना कटारिया जी की है ना Kamla Beniwal जी की है, लेकिन मतलब यह है कि दो महीने रह गए और जो भी आज आरोप लगा रहे हैं सूत्रों के मुताबिक ये आरोप हैं, ये कोई आज के नहीं है, पुराने हैं, ये पचास साल पुराने हैं, सन उन्नीस सौ तिरपन के।
हम्म, हाँ,
तो ऐसी क्या मजबूरी हो गई सरकार को कि राष्ट्रपति जी को लिख के भेजना पड़ा कि फलां फलां गवर्नर को आप बर्खास्त कर दीजिए, सिर्फ मात्र एक पॉलिटिकल संकेत देने के लिए किया है।
ये हलफनामा अगर आप दें कि हम 16 घंटे काम करते थे और डेप्यूटी सीएम रहे, तो ये आरोप भी नैतिकता के पैमाने पर तो ये गंभीर है।
वो हलफनामा, रवि जी सुन लीजिए, वो हलफनामा उसमें ये नहीं, उस हलफनामे में ये नहीं लिखा कि हमने खुद फावड़ा चलाया है।
हाँ हाँ,
उन्होंने कहा ये हमारी ज़मीन है, यहाँ पर हम लोगों ने खेती करी है और ट्रैक्टर कौन चला रहा है, बीज कौन बो रहा है, ये हलफनामे में नहीं लिखा गया है। वो ज़मीन पर चालीस पैंतालीस साल से वो खेती कर रहे थे और वो तो कोर्ट का निर्णय होना चाहिए कि चार्जशीट फाइल होगी कि नहीं होगी।
ठीक है, हम्म
हमारे बंगाल के गवर्नर साहब के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन हुआ, उन्होंने इस्तीफा दे दिया।
हम्म,
लेकिन इस मामले में जान पूछ, क्योंकि वो गवर्नर गुजरात की थी, गुजरात में रहते उनको हटाना मुश्किल पड़ता, पॉलिटिकली बहुत भारी पड़ता, इसलिए उनको मिजोरम भेज दिया और वहां से उनको दो महीने पहले बर्खास्त कर दिया, सिर्फ संकेत देने के लिए कि हमारी लाइन पर चलिए, लेकिन नहीं तो हम आपको दरवाजा निकाल कर बाहर कर देंगे। ये जो मैसेज देने की कोशिश की है उसमें बीजेपी पूरी तरह कामयाब हुई है।
ठीक है जी,
लेकिन हम लोग जो पॉलिटिकल पार्टी से बने हुए हैं, हम लोग इस बात को अड़े रहेंगे कि न्यायपालिका हो, चाहे जुडिशरी हो, चाहे कॉन्स्टिट्यूशनल पद हो, वहां पर पैरिटी हो, ट्रांसपेरेंसी हो और मनमानी तरीके से आप करेंगे तो हमारे ढांचे को बहुत बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचेगा।
हाँ, पर क्या ये बेहतर नहीं है कि आप कोर्ट में जाएं, कोर्ट में जाकर चुनौती दें? जैसे बीजेपी गई थी, आप क्यों नहीं जा रहे हैं कोर्ट पे?
अरे कल उनको बर्खास्त किया है रवीश जी, और ये निर्णय अल्टीमेटली Kamla Beniwal जी का होगा कि वो कोर्ट जाना चाहेंगे कि नहीं जाना चाहेंगे।
खाना में तो जवाब दे ही सकते हैं। ठीक है, ठीक है जी, हम थोड़ा ब्रेक, कटारिया साहब आप कुछ कह रहे थे, आप कह लीजिए, फिर मुझे ब्रेक पे जाना है अभी, उसके बाद आऊंगा तो मैं राज केसी त्यागी के जो पॉइंट है उसमें मैं चर्चा करना चाहता हूं कि राज्यपाल की संस्था जो है समाप्त कर देनी चाहिए।
ये कोई पॉलिटिकल पार्टी का इशू नहीं है।
कटारिया साहब
भाईजान जो हाई जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई है, उसमें कोई बहुत स्ट्रॉन्ग जजमेंट नहीं है जिसका पल्ला पकड़ के आप अदालत में कामयाब हो सके।
जी, हाँ, हम्म।
इट्स ए वेरी एक हाथ से दिया गया, दूसरे हाथ से वापस ले लिया गया, उसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसका सहारा लेके आपको इंसाफ मिल सके। कैसे पता लगे, बड़ी अजीब बात है। मैंने जब मुझे हटाया गया, मैंने राष्ट्रपति जी को, मैंने प्रधानमंत्री जी को, मैंने होम मिनिस्टर को लिखा, मैं एक साल दस दिन गवर्नर रहा हूँ। मैं उस एक साल दस दिन की बात नहीं करता, मैं स्टूडेंट लाइफ से आज़ादी से पहले पब्लिक लाइफ में हूँ, पॉलिटिक्स में हूँ। मेरे तिहत्तर साल के जीवन की आप जो इंक्वायरी कराना चाहें कराएँ, और अगर मुझे कोई भी हल्का सा भी मेरे चरित्र के खिलाफ या मेरी ईमानदारी के खिलाफ या उन चीज़ों का जिसका इस केस में जिक्र है, treason, bribery, this and that, मुझे फांसी पे लटका दीजिए, मैं हर सज़ा भुगतने को तैयार हूँ, आप मेरे खिलाफ कोई इंक्वायरी कराइए। आज तक मुझे कोई जवाब नहीं मिला।
ठीक है,
मैं आपसे पूछना चाहता हूँ और आपकी वसातत से पूछना चाहता हूँ सरकार से, जिन आदमियों की इज्जत से खेलते हैं, जिनके ऊपर झूठे इल्ज़ाम लगाते हैं, जिनको पॉलिटिकल तौर पे सज़ा देते हैं, उनके पास अपनी इज्जत को बचाने के लिए क्या साधन है, इसका ज़रूर हमें जिक्र करना चाहिए।
हाँ। कटारिया साहब, ये ठीक है, ठीक है, ये सिद्धार्थ नाथ सिंह ब्रेक के बाद जवाब देंगे।
हम गवर्नर नहीं, एक सेकेंड सिर्फ, हम गवर्नर नहीं बनना चाहते, but it is the honor of constitution and the constitution position which a governor hold, it must be respected, it must be honored.
ठीक है, ठीक है, मुझे एक बात का जवाब दीजिए, मुझे एक बात का जवाब दीजिए।
Otherwise tomorrow, tomorrow the whole constitution will be in trouble.
ठीक है कटारिया साहब, मुझे इस बात का जवाब दीजिए कि सब कहते हैं और सब जानते हैं, ये एक बात राजनीति में मान्य हो चुकी है कि जो सरकार आएगी वो अपने मन माफिक राज्यपालों को बनाएगी। ये भी कहा जाता है कि जब सरकार बदल जाए और वो आपके प्रतिकूल है तो आपको खुद इस्तीफा दे देना चाहिए ताकि वो अपने हिसाब से नियुक्तियां कर सकें, क्योंकि आपकी नियुक्ति राजनीतिक ही होती है।
फिर वो आपकी जो कान, मैंने कहा आपकी बात बिल्कुल मानता हूं, लेकिन जो कानून का फैसला सुप्रीम कोर्ट ने किया है वो एक दूसरी सम्मत में आपको ले जाता है, उसके मुतल्लिक आपको गौर करना चाहिए कि या तो इस फैसले को बदल दिया जाए या इसका एनालिसिस किया जाए। गवर्नर की पोजीशन इस हद तक जलील करने वाली नहीं होनी चाहिए जिस तरीके से आजकल किया जा रहा है। It is against the constitution. ये धक्केशाही है और ये बहानेबाजी है। ये जो इल्ज़ाम लगाए गए हैं ये सब बेसुरे बगैर मतलब के हैं। जो लोग बहस करते हैं उनको भी पता है कि इनमें कोई वजन नहीं है। This is for the sake of, क्योंकि वहाँ कॉग्नेंट रीज़न चाहिए, कॉग्नेंट रीज़न किताब में बना दिया फ़ाइल पे लिख दिया, उसके बाद किसने पूछना, क्योंकि you are not bound to get a reply और what what is your fault, आपको बताने की किसी को ज़रूरत नहीं, इसलिए फ़ाइल मुकम्मल होगी, आपको हटा दिया।
ठीक है, एक एक लोग कह सकता है कि सर जब आप राज्यपाल बनते हैं तो उसका कारण क्राइटेरिया किसी को मालूम नहीं है, तो हटाए जा रहे हैं तो उसका कारण क्राइटेरिया, एक आम समझ की बात कर रहा हूं, संविधान या दायरे की बात नहीं कर रहा।
क्राइटेरिया बनाने के लिए भी क्राइटेरिया होना चाहिए, हमें कोई एतराज़ नहीं है,
सिद्धार्थ सिद्धार्थ ये एक बात सही है कि आपने भी, आप भी तो वही कर रहे हैं ना, पुनर्वास नीति के तहत पुराने नेताओं को वहां पर ले जा रहे हैं, कोई संस्थाओं का बहुत वहां पर निर्माण तो कर नहीं रहे हैं, कोई नया तरीका तो बना नहीं रहे हैं जिससे लगे कि इस पद के मामले में बीजेपी कम से कम नया रुख अपना रही है।
कोई नया रुख नहीं है, जैसे ये जैसे सरकारें करती हैं वैसे ये कर रही है।
देखिए रवीश जी, ये दो विषय आ गए हैं। एक तो है 2010 के तहत क्या कार्रवाई हुई है या नहीं हुई है, और हम, हमारा ये मानना है 2010 का जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है उसके तहत ही हुआ है, और उसके अलावा कहीं रास्ता है किसी को अपने बारे में क्यों हटाया गया उसको पूछने का, तो वो सुप्रीम कोर्ट ने उसके लिए भी एक तरह से जजमेंट दिया हुआ है कि वो कोर्ट में जा सकते हैं।
हम्म ठीक।
अब जो बात रही, मैं कटियारे जी के ऊपर इंडिविजुअल पे नहीं आऊंगा, मगर मैं यही पूछना चाहता हूं, वो कह रहे हैं कि जलील हुए और इस तरह से गवर्नर की गरिमा को नहीं ठेस देना चाहिए। मैं कटारिया जी, आप भी सरकार में थे, आपकी ही सरकार थी, 2004 में आपकी आवाज कहां चली गई थी? क्यों नहीं आपने उस समय उठाया कि जो कांग्रेस कर रही है वो गलत है?
तब अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा था कि लोकतंत्र पे धब्बा है, अब आप जो कर रहे हैं वो क्या है?
उस समय क्या जलील नहीं हो रहे थे लोग? तो इसलिए मैं उन
आप जो कर रहे
उस वक्त जो रूल
मैं कुछ
हैं वो क्या है?
था यही
तब तो
हम कर क्या रहे हैं, हम
था कि
अटल बिहारी
तो सुप्रीम कोर्ट
failure of the president.
वाजपेयी ने कहा था कि लोकतंत्र पे धब्बा है, आप जो कर रहे हैं वो क्या है?
देखिए हमने हम जो अब कर रहे हैं, नहीं रवि जी, आज जो 2010 का जो सुप्रीम कोर्ट का, उसको आपने कहा स्टार्टिंग में बेंचमार्क मार्क के चलिए, मैं उस बेंचमार्क को लेकर आगे बढ़ रहा हूं डिबेट में, इसलिए मैंने वो तू तू मैं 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 नहीं जा रहा था कि 2004 में आपने क्या किया या कुछ ऐसे, मैंने उस विषय को उठाया ही नहीं था।
हाँ हाँ। ठीक है, आता हूं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
मैंने सीधा सीधा सुप्रीम कोर्ट और राष्ट्रपति जी के साथ जो बात करी, मैंने उनको दोनों जो को जोड़ के करी, तो मगर खुद उन्होंने उठाया, तो इसलिए यह प्रश्न उठाना जरूरी हो गया था।
ठीक है, छोटा सा एक ब्रेक लेते हैं, फिर आते हैं। हमें से लगता है कोई राज्यपाल <laughs> छोटा सा एक ब्रेक लेते हैं। राजभवन देखकर ही तरह तरह के सपने आने लगते हैं छोटे से ब्रेक के बाद, जिसको त्यागी जी खत्म कर देना चाहते हैं खाम खा। हाँ।